हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। राजस्थान में RSMSSB librarian grade third का एग्जाम सक्सेसफुली कंडक्ट हो चुका है। एग्जाम होने के साथ ही हमारे पास इस एग्जाम को लेकर बहुत सारे क्वेश्चंस है, बहुत सारी क्यूरीज हमारे तरफ आ रही है। उसमें से सबसे बड़ी प्रॉब्लम या फिर सबसे बड़ा क्वेश्चन यही है कि सर आंसर की चेक करने के बाद मेरे मार्क्स जो है वो 40% नहीं बन रहे हैं, तो क्या 40% से कम मार्क्स आने पर मेरा सिलेक्शन नहीं होगा? साथ ही अगर ये 40% जो मार्क्स है ये सभी कैटेगरी के लिए है, यानी कि S C, S T, O B C हो गया, T S P, non T S P, सभी को 40% मार्क्स लाने जरूरी है। तो इन सभी सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं। शर्त है कि आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा और ध्यान से देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और ऑल बेल आइकन के ऊपर क्लिक करिएगा ताकि हमारे तरफ से जो भी लेटेस्ट वीडियो होगा उसकी नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द और सबसे पहले पहुंचे। देखिए यहाँ पर मैं आपको दिखा रहा हूँ कि पुस्तकालय अध्यक्ष जो था ग्रेड थर्ड की जो भर्ती निकली थी 2016 में, उसकी परीक्षा स्कीम आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। ये एक हमने एक फोटो शूट करके रखा हुआ है। यहाँ पे आप नीचे रेड कलर के बॉक्स में देख पा रहे होंगे कि परीक्षा में न्यूनतम उत्तीर्णांक जो है वो 40% निर्धारित है और इससे कम अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों को नियुक्ति के लिए पात्र नहीं माना जाएगा, यानी कि वो नियुक्ति के लिए प्राप्त नहीं होंगे अगर उन्हें 40% मार्क्स नहीं मिलते हैं। यानी कि अगर हम 300 का 40% करते हैं तो वो होता है 120 मार्क्स। यानी कि पिछली बार जो परीक्षा हुई थी 2016 में, उसने बोर्ड में बोर्ड ने कहा था कि अगर आपके 300 में से 120 मार्क्स नहीं आ रहे हैं तो आपको सिलेक्शन के लिए पात्र नहीं ठहराया जाएगा, आपको अगले प्रोसेस के लिए नहीं बुलाया जाएगा। लेकिन अगर आप देखेंगे CUT-OFF के ऊपर, देखिए यहाँ पर हमने आपको सामने CUT-OFF पेश की है 2016 की। ये Official CUT-OFF है, वेबसाइट के ऊपर अवेलेबल है, आप खुद जाके चेक कर सकते हैं। CUT-OFF में एक बात ध्यान करने होगी, गौर से देखिएगा, जनरल की जो CUT-OFF गई थी वो 136 गई थी, यानी कि लगभग 46% के आसपास जनरल की CUT-OFF गई थी। फीमेल की बात करें जनरल की तो 44% गई थी। साथ ही अगर हम ओबीसी की बात करें तो 43% गई थी, यानी कि जनरल और ओबीसी की अगर हम बात करते हैं 2016 की जो CUT-OFF थी वो 40% से ऊपर गई थी। लेकिन ध्यान दीजिएगा एससी की CUT-OFF और एसटी के CUT-OFF, यहाँ पे आप ध्यान से देख पा रहे होंगे एससी की CUT-OFF जो है वो 112 गई है, यानी कि लगभग 37%। साथ ही एसटी की अगर हम CUT-OFF की बात करें तो 103, यानी कि लगभग 34%, ये तो 40 से कम हो गया, फिर भी इनका सिलेक्शन हो गया था। साथ ही अगर हम टीएस की बात टीएसपी की बात करें तो वहां पे तो और भी बुरा हाल था। जनरल की CUT-OFF जस्ट 84 गई थी, यानी कि 30% भी नहीं गई थी, 28% जो है वो CUT-OFF रही थी। एससी की अगर हम बात करें तो 69 आए थे मार्क्स, तो उनका भी सिलेक्शन हुआ था जो लगभग 23% के आसपास है। एसटी की अगर हम बात करते हैं जनरल के 44, यानी कि लगभग 14% के ऊपर भी उनका सिलेक्शन हुआ था। तो ये तो जो उन्होंने क्राइटेरिया लगाया था 40% का, वो तो फेल होता नजर आता है। ये सिर्फ और सिर्फ जनरल और ओबीसी के लिए ही एप्लीकेबल दिख रहा है।
लेकिन नोटिफिकेशन में जो हमारा 2018 का आया है वहाँ पर भी आप देख पा रहे होंगे, ये आपको हम दिखा रहे हैं 2018 का, इसमें भी सेम है, कोई चेंजेस नहीं किए गए हैं। यहाँ पे दो नंबर का पॉइंट आप नीचे अगर पढ़ पा रहे होंगे तो ध्यान से देखिएगा कि परीक्षा में न्यूनतम उत्तीर्णांक 40% निर्धारित है, इससे कम अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थियों को नियुक्ति के लिए पात्र नहीं माना जाएगा। सेम लाइन को फिर से प्रिंट कर दिया गया है, लेकिन 2016 में तो सिलेक्शन हुए थे, इसके कम के, इस, इससे जो कम मार्क्स आए थे उनके ऊपर भी सिलेक्शन हुआ था, तो जाहिर सी बात है 2018 में भी इस बार भी सिलेक्शन होने के फुल चांस है। ये डिपेंड करता है सिर्फ और सिर्फ स्टूडेंट्स के, जिस तरीके से स्टूडेंट्स ने पेपर दिया है। अगर पिछली बार 2016 में 40% से कम अंक वालों को स्टूडेंट को भी सेलेक्ट किया गया था, तो इसका मतलब साफ है कि बोर्ड के पास इतने अभ्यर्थी नहीं थे जो 40% के ऊपर मार्क्स लाए हो। यानी कि टोटली डिपेंड करता है कि बच्चों ने किस प्रकार से पेपर दिया था, पेपर किस प्रकार का आया था। इस बार जो है वो इस बार बहुत ज़्यादा चांसेस लग रहे हैं कि चालीस प्रतिशत के ऊपर जो है वो मार्क्स रहने के फुल चांस है, क्योंकि जिस प्रकार से हम सर्वे कर रहे हैं, आपने अलग-अलग चैनल्स के रिव्यू देखे होंगे या फिर अलग-अलग जगह पे आपके ग्रुप्स में भी जिस तरीके से पोस्ट आ रही होगी, पोल आ रहा होगा, लगभग सभी के मार्क्स जो है वो 200, 180, 190 के आसपास बन रहे हैं। तो इस बार तो चांस है कि 40% रहने की CUT-OFF, यानी कि 40% से अगर कम जाएगी तो आपका सिलेक्शन नहीं होगा। लेकिन फिर भी मैं तो यही बोलूँगा कि इस बार भी अगर बोर्ड को उतनी मात्रा में कैंडिडेट्स नहीं मिलते हैं जितनी सीटें फिल हो सके, तो बोर्ड जो है वो अपने CUT-OFF कम कर देगा और सीटें फिल कर लेगा, जिस तरीके से 2016 के हिसाब से हुआ था। तो ये एक एनालिसिस था आपके लिए कि 2016 में बोर्ड ने बोला था, लेकिन फिर भी जो है उन्होंने सेलेक्ट किया था। साथ ही अगर हम बात करें 40%, तो ये क्राइटेरिया जो है वो किसी स्पेसिफिक कैटेगरी के लिए नहीं है, यानी कि जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी ऐसा नहीं दिया गया है कहीं पे भी। इसका मतलब साफ है कि बोर्ड जो है वो ओवरऑल ले रहा है, यानी कि जो भी कैंडिडेट फॉर्म फिल कर रहा है, चाहे वो किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करता हो, चाहे वो कौन से भी क्षेत्र से हो, टीएसपी हो या नॉन टीएसपी, उसको 40% अंक लाना ज़रूरी है। तो 40% जो है वो सभी के लिए एप्लीकेबल है। सो आप निश्चिंत रहे कि यहाँ सिर्फ जनरल ओबीसी के लिए ही एप्लीकेबल है या ऐसा नहीं है, सभी के लिए एप्लीकेबल है। शर्त है कि बस इस प्रकार मतलब इस बार का जो पेपर है वो किस तरीके से बच्चों ने दिया है और यही डिपेंड करेगा और यही आपके प्रभाव डालेगा कि 40% से कम का सिलेक्शन होगा या नहीं होगा। सो यही एक थी ब्रीफ इंट्रोडक्शन, सॉरी एक ब्रीफ पूरी जानकारी थी इसके बारे में। इसी तरीके की जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर भी करिएगा। Thank you so much.